उत्तरप्रदेश में करोना की दूसरी लहर का भयावा रूप दिखाई देने लगा है पिछले 24 घंटे में रिकॉर्ड 12,787 नए करोना मरीज पाए गए हैं जबकि 48 मरीजों की मौत हो गई है करोना के बढ़ते कहर को रोकने के लिए सियम योगी ने सक्त रुख अपनाते हुए शनिवार को गोरखपुर में अधकारियों को कई दिशा निर्देश दिये सियम ने कहा कि जिलों में कोविट केसों की संख्या का आकलन कर नाइट कर्फ्यू का निर्ने लिया जाए उन्होंने जिला दिकारी से इस बाबत कहा है जिला प्रशासन ऐसी विवस्था बनाएं जिससे कोई भी सार्जनिक आयोजन, बर्डे, विवास अमारो या अन्यकारिकरम रात 9 बजे से पहले ही संपन्न हो जाएं को ने कहा कि लोगों को इसके लिए जागरूप करें और कोरोना गाइडलाइन के पालन के लिए प्रेरीत करें सीम नहीं यह निर्देश शनिवार को बी आडी मेडिकल कॉलेज गुरखपुर में कोरोना नियंत्रन कोविट टीका करण और इंसे फ्लाइटिस उन्मूलन की सम कोज मरीज मिल रहे हैं और उनके लिए अस्पतालों में बैड तक की ब्यवस्ता नहीं है